बेलकम बैक टी नटे उसके बारे में कुछ बताने वाला हो और मैं बात करूँ तो अभी देख सकती है दोभर कर समय है our काफी अच्छा लग रहा है और रेल लग रहा है और ठीसन पी पहुचने हेवाले हैं और हमें लगता है आठ किलोमेटर या साथ किलोमेटर के डिस्टेंस ही होगा और इससे पहले मैं यहीं कहूंगा वीडियो को अभी जश्ट तुरंत लाइक करें नए महमान तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन तुरंत अभी दबा दें त आपको स्टेशन कोड जरूरी चाहिए होता है या देखने के कि हमारे रिखेंस का कोड किया है स्टेशन कोड या यूद्ध्य視 कैंट और प्लेटवसांम का किंस प्लेटवांम सबाठें लेकिन अभी जेंडर बिखर रहा है यह जल्दी सरा अईंडव सब्सक्राइफ्ह स्टेशन पर लग रही है और मैं बात करूं तो एक चीज में आप से पूछना चाहूंगा कि पहले अगर आप अयोध्या के रहने वाले हैं तो आप कमेंट करके बताएं नहीं तो अगर आप कभी भी अयोध्या गए है तो नीचे जरूर कमेंट करके बताएं अभी जो आप रेल्वे स्टेशन देखेंगे अयोध्या कैंड उसमें क्या परिवर्तन है पहले कैसा था और अब कैसा है तो यह सब चीज आपको मैं आपको दिखा रहा हूँ आप भी हमें जरूर नीचे कमेंट क जाएंगे हम लोग और देखते ही जाईए और कितना बढ़िया लग रहा है देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा है ट्रेन एकदम राउंड पर घूम रही है और स्टेशन पर लगने वाली है तो थोड़ा सा हमें लगता है समय लगएगा दो तीन चार पांस मिनिट और लगेंगे और स्टेशन पहुंचने वाले हैं और यह सब देख सकते हैं आयोध्या में ही हम हम लोग है बस स्टेशन की तरफ गाड़ी चल रही है और स्लो भी हो चुकी है तो और मैं बात करूं तो वरांसी यहां से 2200 किलिमेटर के आसपास में है और देखते हैं कितने समय म लगा तो कहीं आयोध्या कैंड तो बोलते ही है आयोध्या चावनी रेलवे स्टेशन भी बोलते हैं और काफी बड़ा में है अभी हम इस बार जा रहे हैं देखेंगे कैसा है कैसा नहीं है आप लोग को भी दिखाएंगे और यह सम नजारा देख सेकते हो कितना बढ़िया लग रहा है और नेचर देखो कितना बढ़िया मज़ा आता है और दोस्तों यह बाहर का सीन तो बहुत ही अल्टिमेट है और मैं बात करूं तो आयोध्या में आया था दो साल पहले जब लागडाउन लगा था जब उपेन हुआ था तब उस समय क्या था कि उपेन हुआ था और उस में आया था तो आयोध्या में हमने राम जी के मंदिर भी दर्शन भी किया था और सरी नरी के पास भी गया था आरती भी देखा था अरकी पाली भी घ्या था वहां पर भी दर्शन किये थे काफी मज़ा आया अयुध्या में तो मैं यहीं कहूँगा कि अगर आप कभी भी अयुध्या आना चाहते तो जरूर आएं देखें यहां का जो राम जी का मंदिर है वहां दर्सन करें और आरती बिलिहार की पाउडी भी जाएं तो बहुत सारे मंदिर हैं यहां पर आके आप दर्सन कर रखते हैं और मैं बात करता हूँ कि ट्रेन की स्पीड काफी देज़ो चुकी है और देखते हैं जली जली पहुंच जाते हैं स्टेशन हम लोग और मज़ा आया है और जादे महांगा भी सहर नहीं है हम यहां पर आये थे काफी अच्छा लगा हमने सहर का वीडिय भी दिया था और मतलब की एक एवरेज है कि आप नार्मली खापी सकते हैं आराम से जादे महांगा सहर नहीं है और थोड़े और बात करूं तो यहां पर आपको हर एक सुखसुदाएं मिल जाती हैं बस यहीं है कि आप सुबह सुबह जाएंगे तोड़ा दर्सन संद करें ह बहुत अच्छा लगेगा आपको और मजा भी आता है मतलब की देख सकते हैं कि एक तरह का मतलब कि आपको बहुत जो अंदर से फिलिंग होती बहुत अच्छी होती है कर आप आयोध्या घुमते तो और वहां पर बोटिंग भी कर सकते हैं बना हर एक फिसल्टी है अब दोस पर लग रही है और देख सकते हैं काफी बड़े में railway station हमें तो दिख रहा है वाकि आप भी देख के बताएं कैसा आपको दिख रहा है और बहुत अच्छा लग रहा है और यह सब सीन देखें पांचे हमें लगता कि सातार दस्थो यह ट्रैक होगा और प्रेटफॉर्म की स दंख्या तो हमने बताया था पांच है और आने वाले समय में जो बन रहा है एक दो और एक बड़ सकता है और यह सब सीन देख सकते हैं कार हो रही है और सामने देख सकते हैं अयुद्या कैंट railway station काफी अच्छा काफी साफ सुतरा हमें दिख रहा है बाकि आप बताओ कि इसा है सबसीन अभी यह कार हो रही है इस railway station पर क्योंकि नाम चेंज हुआ है और इसके लिए कुछ बजट भी पास हुआ है तो कार प्रगत्ती पर है और मैं एक कर सकता हूं कि 100-100 साल पुराना यह railway station है और यहां पर देख सकते हैं यह है पूरा अध्या कैंट railway station जो कि पहल प्रगते फैजाबाद जंक्सन हुआ करता था अभी नाम चेंज हो चुका है और देख सकते हैं कैसा है काफी अच्छा लग रहा है साफ सफाई तो हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है बाकी आप बताओ अगर आप पहले कभी आए हो तो अपना feedback कमेंट में दे सकते हैं कि पहले railway station कैसा हुआ करता था अयोध्या का और अब कैसा है अयोध्या का railway station और हम तो पहली बार आ रहे हैं तो इसलिए हम बता सकते हैं कि हमारे हिसाफ से बहुत अच्छा है कि साफसफाई बहुत अच्छा है कहीं बेर ट्रैक और राक पर गंदगी नहीं है क्योंकि बहुत अच्छे बहुत बढ़कर आप है और बाकी हमें बढ़ है और आप बताओं यह सकते हैं तो यह है यह है और अखताओं यह घो तो यह सकते हैं अ क्यां बहुत कुछ देखरोब सन्सूरा का गाडी हमारी अप slow हो रही है प्लेट्फॉर्म पे लग रही है और कौन सा प्लेट फाय नंबर है यह तो मिरत को नहीं मालूम लेकिन यहां पर रुक़्ेंगी और देख सकते हैं कारे भी चालू है साफ सफाइव की कारे चालू है कुछ और भी हो गा जो भी हो पाना हो जाए और वीडियो को अब यहें पर हम इंडि करते हैं थोड़ा ट्रेन रुकने तक हम चलते रहते हैं और बस यहीं कहूंगा कि वीडियो को अब इंडि करने का समय आ गया है वीडियो को लाइक कर देना नए मेहमान है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आ बाइ ने अगले बड़ो में